देखों यहां पर अपने पास QS played two lines की equation गिएन है l1 ax plus by plus C is equal to zero in l2 line अपने पास sorry l2 line है LX plus MY plus N is equal to 0 ठीक है, यह L1 line है, यह L2 line है L2, ठीक है, इनके बीच का angle कितना है? ठीटा है, ठीक है, तो L1 line की slope तो क्या हो जाएगी? M1 में माल लेता हूँ, तो इस line की slope है A minus A by B, और L2 line की slope क्या है? M2, वो क्या है? M1 minus LYM, ठीक है? तो सबसे फ़हले हैं, तो हम intersection point P find out करते हैं तो first equation L1 को मैं L से multiply करेंगे तो A LX plus B L Y plus CL is equal to 0 L2 line को मैं A से multiply करूँगा तो A LX plus A MY plus AN is equal to 0, ठीक है? इसको मैं subtract करूँगा, तो यह क्या जाएगे cancel out तो यहाँ से मेरे पास क्या जाएगा? Y को मैं आ जाएगा, and BL minus AM is equal to क्या आ गया? AN minus CL, ठीक है? तो यहाँ से Y कोडिनेट क्या जाएगा? AN minus CL upon BL minus AM, ठीक है? अब यह Y कोडिनेट हम यहाँ पे रखेंगे तो X की value आ जाएगी, AX plus BY plus C is equal to 0 तो Y की value हम यहाँ पे डालेंगे, तो क्या आ जाएगा? AX plus B into AN minus CL upon BL minus AM plus C is equal to 0 ठीक है? तो AX plus BAN minus BCL plus BCL minus CAM upon BL minus AM is equal to 0 ठीक है? BCL BCL यहाँ से क्या डालोट हो गया? और यहाँ से AX is equal to क्या जाएगा? CM minus BN upon BL minus AM ठीक है? तो AX and Y कोडिनेट आगे है? तो intersection point P क्या जाएगा अपने पास? CM minus BN upon BL minus AM यह कोडिनेट क्या इसका? A N minus CL upon BL minus AM ठीक है? यह कोडिनेट आगे है अपने पास P अब एक A से line है जो की P से pass हो रही है P point से pass हो रही है and L1 line से कितना angle मेना रही है? ठीक है? तो P point से pass होने वाली line जैसे हम आपस कोई point है X1, Y1 और slope M है तो हम लाइन कैसे लिखते है? Y minus Y1 is equal to M X minus X1 ठीक है अब देखो यह मार पास L1 and L2 line ठीक है अब एक line L है जो की P से pass हो रही है और L1 से theta angle बना रही है ठीक है तो इस line के मैं slope मा लेता हूँ M and L1 line की slope क्या है मार पास M1 वो क्या है? minus A by B ठीक है तो यह दि मैं हाँ से 10 theta लिखना चाहें तो वो क्या जाएगा? 10 theta जाएगा मेर पास M minus M1 क्या है? A by B upon 1 plus M1 M तो यह क्या जाएगा? M A by B ठीक है तो 10 theta is equal to A क्या है? A plus B M upon B minus M A ठीक है? और 10 theta की value कहा से आगी? अब देखो A L1 और L2 का जो between angle हो कितना है? theta तो यहाँ से में 10 theta लिखेंगे M1 M2 तो देखो M1 क्या है? अबर पास M minus A by B and M2 क्या है? L2 लाइन की स्लोप? minus L Y M तो यहाँ से 10 theta क्या जाएगा? M1 minus M2 upon 1 plus M1 M2 ठीक है? तो 10 theta आगे है अपने पास M1 minus M2 minus A by B plus L by M upon 1 plus A L upon B M B M cancel out हो जाएगा अपने पास तो यहाँ से क्या जाएगा? M, sorry, यहाँ जाएगा यहाँ पे B L minus A M upon B M plus A L यह value मैं put कर दूँगा, कहाँ पे? यहाँ पे? ठीक है, तो यहाँ से 10 theta is equal to क्या है? A plus B M upon B plus B minus M A तो 10 theta की value यहाँ पे put करेंगे तो B L minus A M upon B M minus A L ठीक है, is equal to, किसके equal होगा यह? इसके, तो A plus B M A plus B M upon B minus M A B minus M A यहाँ से क्या जाएगी अपने पास? line L की slope और यह line L की slope में यहाँ पे रख देंगे और X1, Y1 क्या है? अपने पास B point है ठीक है, तो line L की equation आजाएगी अपने पास ठीक है, तो यह subject की उसने है थोड़ा line दी है, बस तरीका यह है यह इसका करने का ठीक है